हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप एक ब्रांड बना सकते हैं ऑनलाइन। आज के ज़माने में अगर आप कुछ प्रोडक्ट या सर्विस सेल करना चाहते हैं तो उसे ब्रांड बनाकर सेल कीजिए, क्योंकि ब्रांड बनाकर सेल करने के बहुत सारे बेनिफिट्स है। आप ज़्यादा चार्ज कर सकते हैं, आपकी एक आइडेंटिटी होती है मार्केट में, आपका जो कॉम्पिटिटर है आप अपने कॉम्पिटिटर से आगे बढ़ जाते हैं। आपने देखा होगा कि टी शर्ट तो पटरी के साइड में भी बिकते हैं, लेकिन कई ऐसे ब्रांड है जो ब्रांड बनाकर टी शर्ट सेल करते हैं। सेम इसी तरह के बहुत सारे मार्केट में आपको शूज मिल जाएंगे जो रोड पर भी मिलते हैं, लेकिन कई ऐसी कंपनी है जो ब्रांड बनाकर एक नाम देकर उस शूज को सेल करते हैं, जबकि क्वालिटी में थोड़ा सा ही डिफरेंस होता है। इसलिए आपको कोई भी आप प्रोडक्ट या सर्विस सेल करना चाहते हैं तो आप ब्रांड बनाकर सेल कीजिए, इससे आप ज्यादा चार्ज कर सकते हैं, कस्टमर आपको खुशी-खुशी पे करने को तैयार भी हो जाएगा। बट इसके लिए आपको थोड़ी सी स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी, आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी, कंप्लीटली आपको बिजनेस की तरह इसे ट्रीट करना पड़ेगा। चाहे आप अपना कोई ई कॉमर्स बिजनेस सेटअप करना चाहते हैं, आप अपना ड्रॉप शिपिंग का कोई बिजनेस सेटअप करना चाहते हैं, आप कोई प्रोडक्ट को रिसेलिंग करना चाहते हैं, आप कुछ भी करना चाहते हैं, तो आप आज के टाइम में 2024 में जहां बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटी है ऑनलाइन फील्ड में, आप ऑनलाइन अपना ब्रांड बिल्ड कर सकते हैं, वो भी कॉस्ट इफेक्टिव में। आज मैं आपको स्ट्रेटेजी बताऊंगा, एक कंप्लीट रोड मैप आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप ब्रांड बिल्ड कर सकते हैं और आप अपने social media पर एक कम्युनिटी बिल्ड कर सकते हैं, ऑडियंस बिल्ड कर सकते हैं, जिस तरह से दूसरे दूसरे ब्रांड करते हैं। अगर मैं आपको एक एग्जांपल से समझाऊं कि ब्रांड क्या है, अगर आपके माइंड में या आपने कहीं सुना कि आईफोन, आईफोन सुनकर आपके माइंड में क्या आता है? एक सिंपल फोन ही तो है जिससे हम कॉलिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे मार्केट में वीवो है, ओप्पो है, ये सारे सैमसंग ये फोन है। लेकिन आईफोन को क्यों आज के जो यंग जनरेशन है, जो यूथ है, वो क्यों इतना प्रेफर करते हैं? आईफोन सुनते ही आपके माइंड में एक लग्जरी का स्टेटस आ जाता है, एक स्टेटस सिंबल की तरह माइंड में एक इमेज बन जाती है, एक सिक्योरिटी का माइंड में मेकअप हो जाता है कि नहीं आईफोन की सिक्योरिटी बढ़िया होती है, एक लग्जरी चीज है, वो लग्जरी प्रोडक्ट है, स्टेटस सिंबल है, जिसके हाथ में आप देखते होंगे उससे आप समझते हैं कि वो बहुत ज्यादा रीच होगा, जबकि ऐसी कोई बात नहीं होती है। तो ब्रांड एक ऐसा ही है, ब्रांड एक पोजिशनिंग होती है माइंड में, किसी को भी सुनते ही समझ में आ जाता है कि ये किसकी बात कर रहा है। जैसे कोई टी शर्ट है, आप सिंपल टी शर्ट पहनते हैं, लेकिन किसी को अगर आप ज़ारा का टी शर्ट देखते हैं तो ज़ारा सुनते ही क्या आता है माइंड में? क्वालिटी, उनके प्रोडक्ट की क्वालिटी, उनके जो स्टाइलिश, उनका यूनिक डिजाइन, ये सारी क्या चीज है। ज़ारा सुनते ही माइंड में आपके उस ब्रांड के बारे में एक इमेज बन जाती है माइंड में। ठीक इसी तरह एक ब्रांड होता है, ब्रांड बनाकर सेल करने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। इसलिए अगर आप 2024 में online brand build करना चाहते हैं तो कर सकते हैं आप ऐसा, बस आपको थोड़े से स्टेप्स को फॉलो करने पड़ेंगे, इजी स्टेप्स है, आज मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस जर्नी को। सबसे पहला है कि डिफाइन your brand identity. अगर आप अपना ब्रांड बिल्ड करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको यही देखना है कि आपके टारगेट ऑडियंस कौन से हैं, आप किसको सेल करना चाहते हैं, आपकी प्रोडक्ट या सर्विस क्या है। और उसमें सबसे आगे यहां पर आता है मिशन एंड वैल्यूज। आपका क्या मिशन है, क्या आप चीप प्राइस में एक अफोर्डेबल प्रोडक्ट देना चाह रहे हैं लोगों को, या फिर आप पैन इंडिया डिलीवर करना चाहते हैं। आपका मिशन एंड वैल्यू क्या है, क्या वैल्यू आप प्रोवाइड करने वाले हो। अगर आपका ई कॉमर्स कोई वेबसाइट है और आप उस पर शूज सेल करना चाहते हैं तो आप शूज किस तरह के सेल करेंगे, स्नीकर सेल करना चाहते हैं, फॉर्मल है, शूज है, लेदर शूज है, और आपकी जो टारगेट ऑडियंस है वो कौन है। क्या आप बहुत लग्जरी प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं यानी हाई रेट वाले, या फिर मीडियम रेट वाले, आप सबको टारगेट करना चाहते हैं, या सिर्फ स्टूडेंट के लिए ही आप इस तरीके से प्रोडक्ट वहां पे सेल करना चाहते हैं। तो आपको अपना पहले मिशन आपको बना के रखना है, क्योंकि हर एक बिजनेस ओनर के जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं उनके माइंड में एक मिशन होता है कि मुझे ये मिशन अचीव करना है, मेरा ये मिशन है इस बिजनेस के थ्रू। चाहे आपको ये मिशन हो कि मैं पैन इंडिया डिलीवर करूंगा, कम से कम चार्ज पे मैं प्रोडक्ट क्वालिटी प्रोडक्ट दूंगा, या फिर आप एक अच्छा फीचर दे सकते हैं आप अपने प्रोडक्ट में। तो ये मिशन एंड वैल्यूज आपको डिसाइड करना पड़ेगा पहले। उसके बाद है ब्रांड पर्सनैलिटी। ब्रांड पर्सनैलिटी क्या मतलब है कि आपका ब्रांड, आपके प्रोडक्ट को देखते ही आपके ब्रांड का नाम याद आ जाए। जैसे आईफोन को आपने देखा होगा, उसका एक सिंबल होता है पीछे की तरफ, बैक साइड की तरफ, उसको क्या कहते हैं, एक ब्रांड पर्सनैलिटी। उसका कलर, उसका डिजाइन, उसका डिस्प्ले, उसका जो यूनिक फीचर है वो क्या है, वो ब्रांड आइडेंटिटी है, जिसको देखते ही लोगों को माइंड में समझ में आ जाता है कि ये आईफोन का स्मार्टफोन है, क्योंकि ब्रांड आइडेंटिटी उसने ऐसा कर रखा है। इसी तरह आप देखे होंगे अगर आपने, तो पेपर बोट है, एक कोल्ड ड्रिंक्स आती है, एक सॉफ्ट ड्रिंक है, आपने कोका कोला देखा होगा, स्प्राइट देखा होगा, इन सब के डिजाइनिंग। लेकिन एक पेपर बोट है, आप उसको देखेंगे तो उसकी डिजाइनिंग अलग है। तो एक ब्रांड आइडेंटिटी ऐसे होती है, आप कौन सा कलर इस्तेमाल करते हैं अपने लोगों में, आप कौन सा डिजाइन स्टाइल आप पसंद करते हैं, किस तरीके से आप अपना ब्रांडिंग करते हैं। जैसे आपको एग्जाम्पल दूं तो डिटॉल है, आपने देखा होगा डिटॉल के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं डिटॉल के, वो ग्रीन कलर में होते हैं। ग्रीन किस चीज को दर्शाता है, प्योरिटी दिखाता है, वो सफाई, क्लीननेस ये दिखाता है। तो उनके सारे जितने भी प्रोडक्ट हैं वो ग्रीन कलर में होंगे। वही आप अगर उनका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी देखेंगे तो वहां भी उसका कुछ जो सोशल मीडिया का पोस्टर्स वगैरह होते हैं उनका भी सेम यही पैटर्न होता है। उनका अगर हेड क्वार्टर आप देखेंगे, ऑफिस देखेंगे, तो उसकी पेंटिंग वगैरह भी आपको ग्रीन कलर में ही दिख जाएगा। तो ये ब्रांड पर्सनैलिटी यही चीजें हैं, आपको कुछ चीजें मेंटेन करके चलनी है। आपका सोशल मीडिया का पोस्ट का जो कलर है वो सेम होना चाहिए, उसी तरह आपका फॉन्ट भी एक आपको स्टिक कर लेना है कि इसी फॉन्ट में मुझे अपने डिजाइन करने हैं। इसी तरह आपका लोगो भी सेम होना चाहिए। तो यहाँ आप, आपको ब्रांड पर्सनैलिटी आपको बनाना है ताकि कोई भी यूजर, कोई भी प्रोस्पेक्ट आपका प्रोडक्ट देखते ही वो समझ में आ जाए उन्हें कि ये किस ब्रांड का है, ठीक है। इससे माइंड में एक ब्रांड पर्सनैलिटी बिल्ड होती है यूजर के। आगे यहाँ पे टारगेट ऑडियंस, आप किस टारगेट, किस एज ग्रुप के लोगों को आप टारगेट करना चाहते हैं। क्या आपका जो प्रोडक्ट है सिर्फ फीमेल के लिए है, फीमेल में भी है तो क्या वो टीनेजर के लिए है, 15 टू 16 से लेकर 13 यूथ जो गर्ल्स है उसके लिए है, या फिर एजेड वुमेन के लिए, या फिर आपका मेल के लिए, मेल में आप किसके लिए है, ओल्ड एज के लिए है, सीनियर सिटीजन के लिए है, यूथ के लिए या टीनेजर्स के लिए है। एज ग्रुप क्या है, उसका डेमोग्राफिक क्या है, उसका लोकेशन क्या है, उसका एजुकेशनल स्टेटस क्या है, ये सब आपको पहले डिसाइड करना पड़ेगा। जैसे मैं आपको एग्जांपल से आपको समझाऊं, आप शू सेल करना चाहते हैं, अब शूज में भी बहुत सारी वैरायटी है। जैसे आप शर्ट या सेल करना चाहते हैं तो शर्ट में भी बहुत सारी वैरायटीज हैं, कैजुअल शर्ट्स है, फॉर्मल शर्ट है, यहाँ पे बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। तो आपको पहले ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आप जो प्रोडक्ट या सर्विस सेल करना चाहते हैं उसका टारगेट ऑडियंस कौन है, उसका डेमोग्राफिक, उसका एजुकेशनल स्टेटस क्या है, उसका फाइनेंशियल स्टेटस क्या है, उसके वो मैरिड है, वो कपल है। आपको ये सब पहले फाइंड करना पड़ेगा, माइंड मेकअप आपको करना पड़ेगा, आप किसे सेल करना चाहते हैं, किसके लिए आप प्रोडक्ट मार्केट में ला रहे हैं, ये सब आपको पहले कर लेना है डिफाइंड योर ब्रांड आइडेंटिटी में। एक बार जब आप ये कर लेते हैं तो फिर आगे नंबर आता है create a unique brand name and logo. एक बार आपने अपनी ब्रांड आइडेंटिटी आपने डिसाइड कर ली, आपने अपना मिशन और विजन बना लिया, आपने अपनी टारगेट ऑडियंस भी आपने कर ली कि ये ऑडियंस है जिसे मुझे टारगेट करना है। अब आगे आता है, अब आप स्टार्ट करते हैं ब्रांडिंग के लिए आगे। और यहाँ पे है सबसे पहले नेम। नेम आपको ऐसा चूज करना है, choose a unique and memorable name that reflect your brand. ऐसा नेम होना चाहिए जिससे आपके बिजनेस के बारे में पता चल जाए। जैसे अगर कोई शर्ट सेल करना चाहता है ई कॉमर्स वेबसाइट पे तो वो अपने नेम में शर्ट्स लगाएगा, जैसे मनोज शर्ट्स या फिर गुड मॉर्निंग शर्ट्स, इस तरीके के नाम होते हैं जिससे नेम से ही पता चल जाता है सामने वाले को कि ये क्या चीज सेल करने की बात कर रहा है। तो नाम आपको यूनिक बनाना है, इजी टू रिमेंबर होना चाहिए, इजी टू स्पेल होना चाहिए। नाम पे बहुत कुछ मैटर करता है, इसलिए आपका नाम बहुत कुछ डिपेंड करता है आपके ब्रांडिंग में। आगे है logo, design a professional and recognisable logo that visually represent your brand. आपने देखा होगा बहुत सारी ऐसी जो कम आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे ब्रांड है जब वो लोगो डिजाइन करते हैं तो वो किसी स्पेसिफिक कलर को लेकर लोगो डिजाइन करते हैं, उसमें कुछ एलिमेंट्स डालते हैं, कुछ जिगजैग टाइप का लाइन डालते हैं। वो क्या होता है, ऐसा लोगो जो यूनिक होना चाहिए, जो किसी और ब्रांड का ना हो, आपका ही हो, और आपके लोग जो आपके ऑडियंस है वो आपके लोगों से आपके बारे में जान जाए। हम यहाँ कंप्लीटली ब्रांडिंग की बात कर रहे हैं। ब्रांडिंग का मतलब ये होता है कि ब्रांड आपके कोई भी चीज देखकर लोगों को पता चल जाए कि ये किस बिजनेस का है, कि ये प्रोडक्ट जो है वो किस बिजनेस का है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लोगो भी ऐसे डिजाइन करना है जो यूनिक हो, प्रोफेशनल हो, रिकॉग्नाइजेबल हो, और वहां पे आप अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग कलर, फॉन्ट्स वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बिल्ड ए प्रोफेशनल वेबसाइट। आज के जमाने में 2024 में जहां सब कुछ ऑनलाइन है, यहाँ पे अगर आपके पास वेबसाइट नहीं है तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। अगर आप ब्रांड बिल्ड करना चाहते हैं तो वेबसाइट आपके पास होना चाहिए। एक तरीके से वेबसाइट आपके एक एडवोकेसी करता है 24/7।
आपका कस्टमर केयर, आपका जो एम्प्लॉय है, आपका जो भी मैन पावर है, वो 24 घंटे सपोर्ट नहीं दे सकता क्योंकि उसके भी एक टाइम लिमिट है। लेकिन आपका वेबसाइट 24/7 आपके लिए वर्क करता है। अगर आप कुछ ई कॉमर्स पे सेल करना चाहते हैं, शूज हो, शर्ट्स हो, स्टेशनरी हो, कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस ले लीजिए, अगर आप सेल करना चाहते हैं तो आपके पास एक वेबसाइट होना चाहिए। आप अपना मिशन बताइए वेबसाइट पर, आप अपने वहां पर विजन आप बताइए, आपका टारगेट ऑडियंस क्या है, आप किस तरीके से अलग हैं आप अपने कॉम्पिटिटर से, क्या आपकी क्वालिटी अच्छी है, क्या आप पैन इंडिया डिलीवर करते हैं, या आप अफोर्डेबल हैं, या मतलब आपका कुछ ना कुछ यूएसपी होगी, यूनिक सेलिंग पॉइंट होगी और उसी को वहां पे फोकस करना है। Choose a memorable domain name, आपको डोमेन नेम चूज करना है। और आपको अगर मैं एक ही सीक्रेट बताऊं तो डोमेन नेम भी आपको वही रखना है जो आपके बिजनेस का नेम हो, उससे इजी टू अंडरस्टैंड होता है, प्रोस्पेक्ट रिलेट कर पाते हैं आपसे, ठीक है। तो मेमोरेबल आपको डोमेन नेम रखना है, इजी टू स्पेल हो, टाइप करना आसानी हो, लोग आपको आसानी से सर्च कर सकें। Ensure a clean and user friendly design. अब जब आप वेबसाइट डिजाइन करवाएंगे या आप खुद वेबसाइट डिजाइन करेंगे तो ऐसा इंटरफेस रखना है जो इजी टू यूज हो, इजी टू नेविगेट हो। लोगों को अगर वहां पे कोई प्रोडक्ट है उसे पसंद आ गया तो वो इतना ईजी से वहां पे वो कार्ट में डाल दे, वहां से वो पेमेंट कर ले कि उन्हें बहुत ज्यादा हेल्प मिले वहां से। तो आप इस तरीके से यूजर फ्रेंडली डिजाइन बनाइए, आप वहां पर अच्छे से थीम लगाइए, ठीक है। आगे है कस ऑप्टिमाइज फॉर मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस। अब मोबाइल का ऑप्टिमाइजेशन क्यों जरूरी है कि हम जानते हैं कि आज के टाइम में जो मोबाइल यूजर है वो लैपटॉप और पीसी से कहीं ज्यादा है, और वेबसाइट हो गए, चाहे यूट्यूब हो गए, बहुत सारे एप्लीकेशंस वगैरह वो मोबाइल से ही एक्सेस किए जाते हैं। तो आपका जो मैक्सिमम प्रोस्पेक्ट है वो मोबाइल से ही आपको एक्सेस करेगा आपकी वेबसाइट को। इसलिए आपको ये भी देखना है कि वो मोबाइल ऑप्टिमाइज हो, मोबाइल में भी वो ऐसे ही ओपन हो जैसे आपका पीसी पे वेबसाइट ओपन होता है। Clearly communicate your brand message and offering. आप टाइम टू टाइम वहां पे डिस्काउंट दीजिए, ऑफर दीजिए, दिवाली फेस्टिवल, ईद फेस्टिवल, वहां पे आप न्यू ईयर डिस्काउंट दे सकते हैं, कूपन कोड निकाल सकते हैं, होली डिस्काउंट आप दे सकते हैं। इससे क्या होता है, आप अपने प्रोस्पेक्ट से इंगेज रहते हैं, कस्टमर आपके बारे में जानते हैं। लोग इतना फ्लिपकार्ट अमेजन को क्यों जानते हैं? क्योंकि वहां हमेशा बिग बिलियन डे आते रहते हैं, फेस्टिवल सेल चलते रहते हैं, जिससे लोग वेट करते हैं कि कब सेल आएगा और मैं कोई प्रोडक्ट या सर्विस, कोई प्रोडक्ट वहां से मैं बाई करूंगा, ठीक है। तो आपको पहले काम ये करना है, जब आप एक बार ब्रांड आइडेंटिटी बिल्ड कर लेते हैं, आपने लोगो बना लिया, नेम चूज कर लिया आपने, तो आप अपना प्रोफेशनल वेबसाइट जरूर बनाइए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब आगे है कंटेंट मार्केटिंग। अगर ऑनलाइन वर्ल्ड में आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो content is the king. Content आज के टाइम में राजा है। जिस बिजनेस के पास, जिस ब्रांडिंग है, जिस इन्फ्लुएंसर के पास कंटेंट नहीं है, उसे वो ग्रो नहीं कर सकता। इसलिए आपका चाहे कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस हो, आपको कंटेंट क्रिएट करते रहना है। इससे ऑडियंस के आपके सामने, जिससे ऑडियंस की नजर में आपके ट्रस्ट बिल्ड होते हैं, लोग आपके बारे में जेन्युइन समझते हैं, आपकी ऑथोरिटी बिल्ड होती है।
Develop a content strategy align with your brand voice. आपके ब्रांड वॉइस के अकॉर्डिंग आपको कंटेंट स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी। एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूं। अगर आप डेंटिस्ट हैं, अगर आप अपनी ब्रांड बिल्ड करना चाहते हैं, आप अपने क्लिनिक की, आप अपनी ब्रांडिंग करना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे? आप इस तरह का कंटेंट शेयर करेंगे जो आपके ऑडियंस को, अब आपके ऑडियंस कौन है? वो जिनको टीथ में प्रॉब्लम है, जिनको सेंसिटिविटी होती है, जिनके टीथ में कोई इशू है, तो आप इस तरह का कंटेंट शेयर करेंगे जिससे कि वो उनके हेल्प मिले। जैसे आप उन्हें बता सकते हैं कि आइसक्रीम नहीं खाना चाहिए, कौन सी आइसक्रीम कितनी खानी चाहिए, क्यों सेंसिटिविटी आती है आपके टीथ में, आप इसका कोई रेमेडीज बता सकते हैं, टिप्स एंड ट्रिक्स बता सकते हैं, आप उन्हें बेस्ट गाइडेंस दे सकते हैं कि किस तरह से टीथ को हेल्थी रखा जाए। इसी तरह अगर आप एक लॉयर हैं, आप अपनी ब्रांड बिल्ड करना चाहते हैं, तो आप बता सकते हैं कि अगर आपको पुलिस केस कोई हो जाए तो एफआईआर कैसे करना है आपको, अगर आप कहीं ऐसे जगह पे है, अगर आपने पुलिस आप पे हाथ उठा लिया तो आपके पास क्या राइट है, क्या आपके पास ह्यूमन राइट है, किस तरह से आप अपील कर सकते हैं, कंज्यूमर केयर में किस तरह से आप अपील कर सकते हैं। तो आप अपने नीश के अकॉर्डिंग वहां पर कंटेंट आपको क्रिएट करते रहना है। जैसे मैं अपने एग्जांपल से लूं तो मैं डिजिटल मार्केटिंग की ट्रेनिंग और सर्विसेज देता हूं। मैं अगर पर्सनल ब्रांडिंग बिल्ड करूंगा तो मैं अपने नीश यानी डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड कंटेंट क्रिएट करूंगा, जिससे लोगों की नजर में मेरा फेस आएगा, मेरा कंटेंट वो कंज्यूम करेंगे और धीरे-धीरे मेरे पे उनका ट्रस्ट बिल्ड होने लगेगा। अगर वो आगे डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हैं या फिर वो सर्विस लेना चाहते हैं डिजिटल मार्केटिंग की, तो मुझसे कॉल करेंगे, मुझसे कॉन्टेक्ट करेंगे। आप यहां देख रहे हैं कि कंटेंट की पावर ही है जिसकी वजह से लोग मुझे खुद कॉल करेंगे और बहुत सारे लोग करते भी हैं और मुझसे सीखते भी हैं, मुझसे सर्विसेज भी लेते हैं। तो कंटेंट आज के टाइम में किंग है। आपको कंटेंट बहुत केयरफुली स्ट्रेटेजिकली आपको प्लान करना है और शेयर भी करना है ऑडियंस के साथ। Create valuable and shareable content, blog post आप क्रिएट कर सकते हैं अपने वेबसाइट पर, आप वीडियोस क्रिएट कर सकते हैं, इन्फोग्राफिक्स, इमेजेस, क्राउजल्स आप शेयर कर सकते हैं और ये सारे जो कंटेंट होंगे वो कहीं ना कहीं आपके ब्रांड से रिलेटेड होगा। अगर आप रियल एस्टेट के फील्ड में हैं तो आप रियल एस्टेट से रिलेटेड कंटेंट शेयर करेंगे। बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स होती है जैसे किस तरीके से एक अच्छा डील कर सकते हैं, प्रॉपर्टी बाय करने से पहले क्या चीजें ध्यान में रखना चाहिए, कौन-कौन से पेपर को चेक करना चाहिए, किस तरीके से बेस्ट लोकेशन पे प्रॉपर्टी बाय कर सकते हैं, ठीक है, ये सारी चीज आप वहां पे शेयर करेंगे। तो ये आपके अकॉर्डिंग है, आपका प्रोडक्ट या सर्विस क्या है उसी के अकॉर्डिंग आपको शेयर करना है, लेकिन कंटेंट आपको जरूर शेयर करना है। आगे consistently update your content to keep it relevant. अब आपकी इंडस्ट्री से रिलेटेड कुछ न्यू हैपनिंग हो रही है, क्यों न्यू इंसिडेंट हो रहे हैं ग्लोबल लेवल पर, लोकल लेवल पर या कंट्री लेवल पर, आपको उसे शेयर करते रहना है जिससे लोगों की नजर में आपकी ट्रस्ट बिल्ड हो और आपका ब्रांडिंग इसी तरह से बिल्ड होती है जब आप ऑनलाइन शेयर करते हैं कंटेंट। आपने देखा होगा आज के टाइम में बहुत बड़ी बड़ी ब्रांड है, चाहे सैमसंग ले लीजिए, हॉट स्टार ले लीजिए, अमेजन प्राइम ले लीजिए, केएफसी ले लीजिए, ये सारे क्या करते हैं, फ्री में कंटेंट शेयर करते हैं ताकि यूजर के बीच उनकी रिलेवेंसी बने रहे, यूजर उसके, उसको देखते रहे, उसके कंटेंट को कंज्यूम करता रहे और यहीं से आपकी ब्रांड बिल्डिंग स्टार्ट हो जाती है।
नेक्स्ट यहाँ पे social media presence. आज के टाइम में शायद ही कोई ऐसी ब्रांड होगा जो सोशल मीडिया पे अवेलेबल नहीं है। ये कोई ऑप्शन नहीं है, ये एक नेसेसरी है, ये, ये एक मजबूरी बन गई बिजनेसेस के लिए सोशल मीडिया पर आना, क्योंकि आज के टाइम में जो ऑनलाइन एक्टिविटी है वो लोगों की काफी बढ़ गई है, ऑनलाइन टाइम स्पेंडिंग काफी ज्यादा इंक्रीज हो चुका है। इसलिए आपको ऑनलाइन जरूर आना है, आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को ऑप्टिमाइज करना है, हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपको अपनी आईडी बनानी है। लेकिन कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जो आपके ब्रांड के अकॉर्डिंग स्पेसिफिक होगा, आपको उस पर कुछ ज्यादा फोकस करना है। Choose a platform relevant to your audience. आपको अपने ऑडियंस के अकॉर्डिंग, अगर आपका ऑडियंस यूथ है, ऐसा कोई प्रोडक्ट आप सेल करना चाहते हैं जो यूथ को काफी पसंद है, जैसे स्किन केयर कोई प्रोडक्ट है या हेयर केयर कोई प्रोडक्ट है, या आप कोई क्लोथिंग से रिलेटेड सेल करना चाह रहे हैं, तो आपको इंस्टाग्राम पर होना पड़ेगा, क्योंकि इंस्टाग्राम की जो ऑडियंस है वो यूथ है। अगर आप कुछ ऐसा सेल कर रहे हैं जो जनरल है तो आपको फेसबुक पे जाना पड़ेगा। अगर आप कुछ ऐसा सेल करना चाहते हैं जो बी टू बी बिजनेसेस के लिए है तो फिर आपको लिंक्डइन पर एक्टिव होना पड़ेगा और वहां पे फोकस करना पड़ेगा। इसलिए जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वो हर एक बिजनेसेस के लिए नहीं है, हर एक बिजनेसेस की जो रिक्वायरमेंट है, जो ऑडियंस है वो अलग-अलग होती है। तो ठीक इथ-, इसी तरह जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उसके ऑडियंस भी अलग-अलग है। ये आपको डिसाइड करना है, आपको ये दिखना है कि कौन सा प्रोडक्ट या सर्विस आपके पास है वो उसके लिए कौन सा प्लेटफॉर्म सुटेबल है। Maintain consistent branding, profile picture, cover photos and bios. जब भी लोग आएंगे आपके सोशल मीडिया पर या आपका कोई पोस्ट उन्हें नजर आ गया, जब वो आपके प्रोफाइल पर आएंगे, चाहे इंस्टाग्राम की हो, अ, फेसबुक पेज पे हो, आपके यूट्यूब पे हो या फिर आपके लिंक्डइन पे, तो वो आपके बारे में जानना चाहेंगे। आप अच्छे से बायो ऑप्टिमाइज कीजिए, अच्छे से आप वहां पे प्रोफाइल पिक्चर लगा सकते हैं, चाहे आप अपने ब्रांड का लोगो लगा सकते हैं या फिर आप पर्सनल ब्रांडिंग करना चाहते हैं तो आपका क्लीन पिक्चर होना चाहिए, आपका कवर इमेज भी अपडेट होना चाहिए। बायो में बताइए आपके बारे में, आप अपने बिजनेस के बारे में बताइए, क्या आपकी प्रोडक्ट या सर्विस है, आपका यूएसपी क्या है, यूनिक सेलिंग पॉइंट है। तो आपको अपना सोशल मीडिया को अच्छे से ऑप्टिमाइज करके रखना है कि जब भी यूजर आपके प्रोफाइल पे कोई विजिट करे तो उसे एक साफ क्लीन मैसेज मिल जाए कि आप क्या करते हो, क्या मिशन है आपका। नेक्स्ट यहाँ पे engage with your audience through comments, message and share. अगर कोई ऑडियंस है इंस्टाग्राम पर आपको डीएम करते हैं तो आपको उसे इग्नोर नहीं करना, आपको उसके साथ इंगेज रहना है। इससे डबल फायदे हैं, एक तो कस्टमर के नजर में आपकी ट्रस्ट बिल्ड होती है और दूसरा इंस्टाग्राम का जो एल्गोरिदम है वो इस तरीके से वर्क करता है कि जिस प्रोफाइल पे ज्यादा एंगेजमेंट आती है वहां पर वो ज्यादा और ग्रो करते हैं, वो और ज्यादा लोगों को आपका जो कंटेंट है, जो आपका पोस्टर है, आपका वीडियोज है वो दिखाया जाएगा। तो आपको उसे इग्नोर नहीं करना बिल्कुल मैसेजेस को, आपको उन्हें रिप्लाई करना, चाहे वो निगेटिव ही फीडबैक क्यों ना हो, वो कुछ पूछना ही क्यों ना चाह रहे हैं, कोई आपके प्रोडक्ट या सर्विस से रिलेटेड उनकी कोई इंक्वायरी है, आपको उन्हें ध्यान देना है, आप उनसे बातचीत कीजिए, ठीक है। आगे share a mix of promotional and informative content. अभी मैं आपको बताया था कंटेंट मार्केटिंग में कि चाहे आपका प्रोडक्ट या सर्विस कुछ भी हो, आपको कंटेंट शेयर करते रहना। अब यहाँ पे कंटेंट शेयर करने के दो तरीके हैं, आप यहाँ कुछ प्रमोशनल कंटेंट भी शेयर कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल से समझाऊं, अगर आप एक रेस्टोरेंट ओनर हैं, आप अपनी रेस्टोरेंट की ब्रांडिंग कर रहे हैं, तो आप तो वहां पे डिशेस आप सेल कर रहे हैं, आप तो आप तो वहां पर आप ऐसे बता रहे हैं, किस तरह से आपके रेस्टोरेंट में हाइजीन को मेंटेन करा जाता है, आप किस प्रोसेस से फूड डिलीवर करते हैं, आपकी क्या यूएसपी है। इसके साथ साथ आप प्रमोशनल भी वहां पे कुछ कंटेंट शेयर कर सकते हैं। आप बता सकते हैं कि एक स्पेसिफिक डिश पे इतने का ऑफर है, आज के टाइम पे इतना डिस्काउंट मिल रहा है। इसके अलावा आप वहां पे इंफॉर्मेटिव कंटेंट भी डालिए कि कोई एक स्पेसिफिक फूड खाने से क्या हेल्थ बेनिफिट है, क्या वो आईज के लिए बेहतर है, वो हार्ट के लिए बेहतर है। तो इस तरीके से आपको वहां पे इंफॉर्मेटिव कंटेंट, ऐसा कंटेंट जो आपके ऑडियंस को वैल्यू भी प्रोवाइड करे और साथ ही साथ आप प्रमोशनल कंटेंट भी आप वहां पे शेयर कर सकते हैं, ताकि वहां से आपको लीड भी जनरेट हो, लोग आपके रेस्टोरेंट पे आए भी और आपकी ब्रांडिंग भी हो, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे एंगेज इन ऑनलाइन कम्युनिटी। अब बहुत सारे ऐसे फोरम्स हैं जहां पर डिस्कशन होता है, सेम टाइप के एसोसिएशन होते हैं, वहां पे वो सेम टाइप के बिजनेस ओनर्स आते हैं, आपको वहां भी पार्टिसिपेट करना है, आपको लोगों को बताना है, क्योंकि आप ब्रांडिंग बिल्ड कर रहे हैं तो ब्रांड बिल्डिंग में आपको ज्यादा से ज्यादा फील्ड में आना पड़ेगा, लोगों से बातचीत करनी पड़ेगी आपको। यहाँ देखिए joint relevant forum, groups and discussion. Facebook पर आपको हर एक ग्रुप मिल जाएगा स्पेसिफिक, अगर डेंटिस्ट है, लॉयर है, आप रेस्टोरेंट है, रियल एस्टेट है, हाउस क्लीनिंग सर्विसेज है, हर किसी का वहां पे आपको ग्रुप मिल जाएगा। तो आपको ग्रुप्स में एक्टिव रहना है, देखना आपको कि जो आपका प्रोस्पेक्ट है वो क्या सवाल कर रहे हैं, उनके क्या क्वेरीज हैं। आप यहां जब डिस्कशन करेंगे तो आपके बारे में लोगों को पता चलेगा। Be an active participant and offer values. आपको वहां पे पार्टिसिपेट करना है, लोगों को वैल्यू देना है, कोई टिप्स एंड ट्रिक्स आप अपने इंडस्ट्री से रिलेटेड बता सकते हैं, आप उन्हें कुछ गाइडेंस दे सकते हैं। आप देखते होंगे जो लॉयर हैं वो फ्री में कंटेंट क्रिएट करते हैं यूट्यूब पर, वो बताते हैं लोगों को अगर आप किसी एक सिचुएशन में आप आ जाते हैं तो कैसे निकलना है, वहां पे आपके पास क्या ह्यूमन राइट है, आपके क्या मौलिक अधिकार हैं, ये सब वो वहां पे शेयर करते हैं कंटेंट, ठीक है। तो इससे वहां पे उनकी ट्रस्ट बिल्ड होना स्टार्ट हो जाते हैं। आगे फिर जब उनको या उनके रिलेटिव्स को कोई लीगल असिस्टेंट की जरूरत होती है, किसी लीगलिटीज में वो फंस जाते हैं, तो वो उन्हें कॉन्टेक्ट करते हैं, क्योंकि उन्होंने पहले कंटेंट शेयर करा था, इससे उनकी नजर में वो थे, क्योंकि उन्होंने अपने पर्सनल ब्रांडिंग कर रखी थी। Avoid overlay promotional behaviour, focus on building relationship. अब आपको अपने social media पर ऐसा नहीं करना कि प्रमोशनल ही आपको वहां पे हमेशा करना, हमेशा आप अपने आप प्रमोट कर रहे हैं, आप अपने प्रोडक्ट या सर्विस को ही प्रमोट कर रहे हैं, आप सेल करना चाहते हैं, बल्कि आपको रिलेशनशिप बिल्ड करने में आपको फोकस करना है। अगर आपने एक बार रिलेशनशिप बिल्ड कर लिया अपने ऑडियंस के साथ तो वो कहीं नहीं जाएगा, उसे कुछ भी जरूरत पड़ेगी तो वो आपसे ही बाय करेंगे। तो आपको यहाँ पे सेल्स ही नहीं बनना है कि हमेशा सेल्स करने पे ही फोकस करना है, आपको वहां पे रिलेशनशिप बिल्ड करना है, लोगों के साथ इंगेज करना है। आगे यहाँ पे एसईओ स्ट्रेटेजी है। अगर आप वेबसाइट बनाएंगे तो आप कंटेंट मार्केटिंग को तो बिल्कुल भूल नहीं सकते। जब कंटेंट मार्केटिंग करेंगे तो उसमें आप अपने वेबसाइट पर ब्लॉग्स भी डालेंगे, आप आर्टिकल लिखेंगे ताकि लोग आपके बारे में जाने, आपके प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में। आज के टाइम में जितने भी एस्टैब्लिश ब्रांड है, चाहे सेमरश हो, उबर सजेस्ट हो, आप डिटॉल को देख लीजिए, ये सब क्या है, इनका ब्लॉग सेक्शन भी होता है, ये अपने इंडस्ट्री से रिलेटेड वहां पे ब्लॉग यानी आर्टिकल भी शेयर करते हैं ताकि लोग उनके आर्टिकल को रीड कर सकें। Optimize your website for search engine, क्योंकि वहां पे रैंकिंग कराना आपको, जब भी लोग कोई सर्च करके आते हैं वहां पे कीवर्ड अगर आपके कंटेंट से रिलेटेड है तो आप चाहते हैं वहां पे लोग आपको फाइंड करे, वहां आप अपना कंटेंट यूजर के सामने ले जाइए। वो तभी होगा जब आप एसईओ करेंगे उसकी। Use relevant keyword in your content, ये कर सकते हैं आप।
बिल्ड क्वालिटी बैकलिंक्स, ये सारे वो चीज है जो आपके वेबसाइट को, आपके वेब, वेब पेज को रैंक करने में आसानी होगी, ये सारे हेल्प करेंगे। Regularly update and add fresh content, आप रेगुलर वहां पे कंटेंट अपडेट कीजिए, ब्लॉग्स लिखिए, लोगों को टिप्स एंड ट्रिक्स बताइए, अपने प्रोडक्ट की वहां पे आप यूएसपी बता सकते हैं, फीचर्स बता सकते हैं, कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट आप बता सकते हैं। तो ये सारे आप एसईओ के थ्रू कर सकते हैं। पहले कंटेंट लिखेंगे, फिर आप उसकी एसईओ करेंगे और उसको सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में रैंक कराएंगे। नेक्स्ट है ईमेल मार्केटिंग। आज के टाइम में ईमेल मार्केटिंग भी बहुत इफेक्टिव मार्केटिंग टूल है। आप डायरेक्ट अपने कस्टमर से कनेक्ट हो सकते हैं, आप उन्हें अपने नए प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में बता सकते हैं, कोई न्यू अनाउंसमेंट के बारे में बता सकते हैं, न्यू डिस्काउंट के बारे में बता सकते हैं। Build and segment your email list. आपके पास जब भी कोई कस्टमर आए तो आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि सर आप अपना ईमेल लिस्ट आप हमें दे दीजिए, आप अपना ईमेल, ताकि मैं आपको इंफॉर्मेशन दे सकूं अपने ब्रांड के बारे में, अपने प्रोमोट, अपने प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में। Send targeted and personalise email. आप उनको फिर जब एक बार ईमेल आ जाए तो आपके पास बहुत सारे ईमेल लिस्ट आ जाएंगे, लिस्ट तैयार हो जाएगी आपके पास, फिर आप उन्हें एक टारगेटेड और बहुत ही पर्सनलाइज्ड आप उन्हें मैसेज सेंड कर सक-, मैसेज सेंड कर सकते हैं। जैसे कोई न्यू ईयर आता है तो आप उन्हें विश कर सकते हैं न्यू ईयर का, इसी तरह उनका बर्थडे आता है तो आप उन्हें बर्थडे पे विश कर सकते हैं। इससे जो कस्टमर है वो पर्सनलाइज फील करता है, वो कनेक्ट होता है आपके ब्रांड से रिलेटेड। इसलिए ब्रांडिंग बिल्ड करना चाह रहे हैं तो यहाँ आपको बहुत ज्यादा फैक्टर पे काम करना पड़ेगा। ब्रांड एक दिन में नहीं बनता, लेकिन जब वो ब्रांड बिल्ड हो जाता है तो फिर उसके बराबर में कोई नहीं आता, उसका कॉम्पिटिटर दूर दूर तक कोई नहीं आता। इसलिए आपको ब्रांड बिल्ड में फोकस करने में, जब आप ब्रांड बिल्ड कर रहे हैं तो फिर आपको ये सारी चीजों पर ध्यान देना पड़ेगा। यहाँ माइक्रो लेवल पर आपको जाना पड़ेगा। Use automation for welcome sequence, newsletter and promotions. आप यहाँ ऑटोमेशंस वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं आप यहाँ से, ठीक है। ये सारे ईमेल मार्केटिंग में आ जाते हैं। आगे यहाँ पे ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग। अब आपने अपनी ब्रांडिंग स्टार्ट कर दी, आप यहाँ पे ऑर्गेनिक कर रहे हैं, तो सोशल मीडिया मार्केटिंग में या फिर ऑनलाइन मार्केटिंग में दो तरीके होते हैं। एक तो ऑर्गेनिक तरीका होता है जहां आप पोस्ट करते हैं, कंटेंट लिखते हैं। एक होता है पेड तरीका। अगर आप इंस्टेंट रिजल्ट चाहते हैं, आप चाहते हैं नहीं अभी के अभी एक से दो दिन में मेरे स्टोर पर विजिट ट्रैफिक आने लगे, मेरे वेबसाइट पर मुझे ऑर्डर्स आने लगे, तो फिर आप पेड एडवर्टाइजिंग की तरफ जा सकते हैं। गूगल एड्स, फेसबुक एड्स के थ्रू आप अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं, एक लार्ज ऑडियंस तक पहुंचा सकते हैं। और इसके लिए है फेसबुक एड्स, गूगल एड्स। यहां लिखा हुआ देखिए, utilise paid advertisement on platform like Google ads, Facebook and Instagram ads के थ्रू आप जा सकते हैं। बट ये ओकेशनली आप जा सकते हैं। यहाँ आप हमेशा अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हैं तो आपके पास इतनी बजट नहीं होती है, ठीक है, तो आप यहाँ ओकेशनली इस तरीके से जा सकते हैं, पेड एडवर्टाइजिंग कर सकते हैं। अदरवाइज आप कंटेंट मार्केटिंग तो कर ही रहे हैं। Create compelling ad copy and visuals. आप अगर एडवर्टाइजिंग करने जा रहे हैं तो आपको अपने प्रोडक्ट की अच्छी कॉपी बनाने हैं, क्रोजल्स फॉर्मेट में, इन्फोग्राफिक्स में, फिर एड रन कीजिए, ठीक है।
आगे यहाँ पे इन्फ्लुएंसर पार्टनरशिप, अगर आप न्यू हैं इस फील्ड में, ब्रांडिंग के फील्ड में, आप किसी एक स्पेसिफिक फील्ड में, जैसे अगर मैं आपको बताऊं आपका कोई बिजनेस है जो ट्रेवल एंड टूरिज्म से रिलेटेड है, तो आप उस फील्ड में क्या कर सकते हैं, आपकी रीच ज्यादा नहीं है, ज्यादा लोग आपके बारे में जानते नहीं, तो आप यहाँ पे इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग कर सकते हैं। अब इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग क्या होती है? इन्फ्लुएंसर एक ऐसे पर्सन को कहते हैं जिसके पास एक स्पेसिफिक इंडस्ट्री का ऑडियंस होता है। जैसे बहुत सारे आपने देखा होगा हमारे देश में इन्फ्लुएंसर्स है जो घूमते हैं, नई नई जगह पे जाते हैं, नई नई जगह को एक्सप्लोर करते हैं और वो अपने ऑडियंस के साथ वहां पे वीडियो शूट करते हैं और दिखाते हैं, और उसके साथ ऐसे ऐसे ऑडियंस जुड़ जाते हैं जो सेम जगह घूमना चाहते हैं या उन्हें पसंद होता है ऐसी चीजों को देखना। तो आप कह सकते हैं उनसे, आप उनसे कोलेब्रेशन कर सकते हैं, आप उन्हें कुछ पैसे दे सकते हैं कि आप अपने ऑडियंस के साथ हमारा जो प्रोडक्ट है, जो हमारा हॉलीडे पैकेजेस है, जो हमारा हनीमून पैकेज है या डेस्टिनेशन वेडिंग जो आप कराते हो, आपका जो पैकेजेस है टूर ट्रेवल वगैरह आप कराते हो, वो कह सकते हैं कि आप उनसे शेयर कीजिए आप अपने ऑडियंस के साथ, वहां से जो आएगी मुझे रेवेन्यू हम आपके साथ कुछ शेयर करेंगे। तो इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग कर सकते हैं। इससे क्या होती है कि एट ए टाइम आपकी जो रीच बढ़ जाती है, क्योंकि जैसे ही वो इन्फ्लुएंसर आपका प्रोडक्ट शेयर करेगा अपने ऑडियंस के साथ, उसमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो परचेज कर लेंगे आपका प्रोडक्ट, क्योंकि इन्फ्लुएंसर पर विश्वास है, क्योंकि उन्होंने बहुत दिनों से कंटेंट शेयर करा है, अपनी अथॉरिटी बिल्ड करी है, लोग उनको ट्रस्ट करते हैं, इसलिए आप इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने देखा होगा जब भी कोई न्यू फोन मार्केट में आती है तो चाहे रणबीर कपूर हो या शाहरुख खान हो, वो उन्हें प्रमोट करते हैं। इसको इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग या सेलिब्रिटी मार्केटिंग भी कहते हैं। इन्फ्लुएंसर की बात करूं तो बहुत सारे टेक यूट्यूबर हैं, आप देखते होंगे जो टेक यूट्यूबर हैं वो रिव्यू करते हैं फोन की जब न्यू फोन मार्केट में आती है, तो इसको इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग ही करते हैं, इसे इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग कहते हैं। और जो मोबाइल कंपनी है वो इन इन्फ्लुएंसर के जरिए ही वो इंडियन ऑडियंस तक पहुंचना चाहते हैं, जो उनके पास ऑडियंस है, जो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इंटरेस्टेड है, ठीक है। तो इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग के थ्रू आप अपनी रीच को, आप अपनी जो एंगेजमेंट को बढ़ा सकते हैं और आप अपना सेल्स इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ देखिए लिखा हुआ है identify influencer relevant to your industry. अब आपको यहाँ पे एक बात ध्यान रखना है कि आपको अपनी इंडस्ट्री से रिलेटेड ही आपको यहाँ पे इन्फ्लुएंसर फाइंड करना है। ऐसा नहीं कि अगर आपका बिजनेस रेस्टोरेंट का है तो आप फूड व्लॉगर्स को, ऐसे इन्फ्लुएंसर जो फूड इंडस्ट्री में एक्टिव है, आप उन्हें उनसे कोलेबरेट करेंगे, ना कि ट्रेवल एंड टूरिज्म या फिर दूसरे इंडस्ट्री से रिलेटेड। इसलिए आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि आपका जो इंडस्ट्री है सेम उसी का इन्फ्लुएंसर होना चाहिए। Collaborate and campaign that align with your brand values आप कर सकते हैं अपने ऑडियंस के साथ इस तरीके से। आगे यहाँ पे कस्टमर रिव्यूज एंड टेस्टिमोनियल, ये बहुत अच्छी चीज है। आपको अपना एक एक फीडबैक को ध्यान से लेना है। आप उनसे कह सकते हैं कि सर अगर आप मेरा प्रोडक्ट सर्विस अच्छा लगा तो आप गूगल बिजनेस प्रोफाइल पे हमें रिव्यूज दे सकते हैं। इससे क्या बेनिफिट है, आपको दो तरीके का पता, एक तो आपको अपने पता चलता है कि मेरा प्रोडक्ट या सर्विस क्या है, क्या ये रियल में वैल्यू ऐड कर रहा है या नहीं कर रहा। अगर वैल्यू ऐड नहीं कर रहा है तो आप उसमें इंप्रूवमेंट करेंगे, उसमें क्या कंसर्न है आप उसको देखेंगे, उसे इंप्रूव करेंगे, ठीक है।
और अगर फीडबैक अच्छे आए पॉजिटिव, तो आप आने वाले जो प्रोस्पेक्ट है, जो आपके कस्टमर बने, आप उन्हें शोकेस करा सकते हैं कि देखिए मेरे इतने सारे कस्टमर हैं, हैप्पी कस्टमर है, मैं इन्हें अभी तक ये प्रोडक्ट दे चुका हूँ, ये सर्विस दे चुका हूँ, वो मेरे हैप्पी कस्टमर है, तो आप भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना ट्रस्ट बिल्ड कर सकते हैं। Encourage customers to leave reviews on your website and third party review site, Google my business वगैरह, यहाँ पे आप उनसे कह सकते हैं कि आप मुझे रिव्यूज दे सकते हैं। Showcase positive reviews and testimonial, आप अपने जो कस्टमर्स है, जो अभी प्रोस्पेक्ट है आपके, आप उन्हें दिखा सकते हैं। आप social media पे शेयर कर सकते हैं अपना टेस्टिमोनियल को, आप अपने रिव्यूज को, जिससे क्या होते हैं लोग ट्रस्ट बिल्ड करते हैं, क्योंकि जिन्होंने आपके प्रोडक्ट को एक्सपीरियंस करा, अगर वो एडवोकेसी कर दे आपके प्रोडक्ट के बारे में, तो लोगों को ट्रस्ट बिल्ड हो जाता है। Address and resolve negative feedback promptly and professionally, ठीक है। तो आप अपने जो निगेटिव फीडबैक आते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो जिन्हें कुछ कमी महसूस होगी आपके प्रोडक्ट में, तो आपको उसे भी एड्रेस करना, आपको उनकी प्रॉब्लम को भी सुनना है। ऐसा नहीं कि आप सिर्फ पॉजिटिव ही फीडबैक लीजिए और निगेटिव को आप इग्नोर कर दीजिए, इससे आपकी ब्रांड बिल्ड नहीं होगी, निगेटिव इफेक्ट पड़ेगा आपकी ब्रांडिंग पे। तो आपको निगेटिव जो, अ, कमेंट आ रहे हैं, जो फीडबैक, उस पर भी आपको फोकस करना है। आगे यहाँ पे लीगल कंसिडरेशन, जब आप इतना सब कुछ करना स्टार्ट कर चुके हैं तो आपको लीगल भी कर लेना है अपनी जो आइडेंट आपकी ऑर्गेनाइजेशन है, जो एंटिटी है। इसके लिए आप जीएसटी पेपर बनवा लीजिए, आप रजिस्टर करा सकते हैं, आप अपना एक स्पेसिफिक कलर, एक स्पेसिफिक नेम को रजिस्टर करा लीजिए, ताकि सेम नेम का कोई और बिजनेस ना ही ओपन ना हो सके। अभी आपको जितने भी ब्रांड दिखता होगा वो सारे रजिस्टर्ड है और उनके ऊपर ट्रेडमार्क है, उनके, उनका लोगो, उनका कलर, उनका फॉन्ट्स कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता है। Protect your brand with trademark and copyright का आप इस तरीके से लीगल कर सकते हैं आप अपने ऑर्गेनाइजेशन को। एक बार जब आप थोड़ी सी ब्रांडिंग बिल्ड हो जाती है तो इससे आपको लॉन्ग टर्म में काफी बेनिफिट्स मिलेगा। Have clear terms of service and policies on your website, आपको अपनी वेबसाइट पर क्लियर शिपिंग जो एड्रेस है वो आपको डालना है, आपकी क्या प्राइवेसी पॉलिसी है, लोगों से जो आप लीड लेते हैं उसका क्या करते हैं, आपका जो रिटर्न पॉलिसी क्या है, आपका जो रिफंड की पॉलिसी क्या है, ये सब चीज आप वहां पे क्लियर रखिए ताकि आगे चल के आप कोई लीगलिटी में ना फंस जाए। ये सारी चीज आपको ध्यान में रखना है। जब आप लोगों के साथ कम्युनिकेट करते हैं, आप मार्केट में जाते हैं, तो ये सारी चीजों पे आपको ध्यान में रखना होगा। I hope कि आज की इस वीडियो से आपको कंप्लीट रोड मैप मिल चुका होगा, एक कंप्लीट स्ट्रैटेजी आपको मिल चुकी होगी कि किस तरीके से आपको अपना जो ब्रांड है, online brand build करेंगे 2024 में। आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं हम जल्दी नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। Till then good bye.